चली टॉप आप 30 मिनिट का फुल रीचार्ज में आज हम आपको करेंगे रीचार्ज आपके फेवरिट टीवी शोज में आए इंट्रेस्टिंग ट्विस्ट से आज हमारे स्पेशल सेग्मेंट जबरदस में सूपर एक्स्क्लूसिवली देखिये भाबी जी के विभुती जी यानिकी आसिफ शेख का हेल्थ एंड फिटनेस फंडा शक्ती में देखिये हर्मन सौम्या का सप्ना भरा प्यार साथ निभाना साथ्या में क्यूं आया रिकी को सीता पर प्यार उडान में सूरज ने क्यूं की तोड़ भोड सपाध्धमा का में आज हमारे साथ है टीवी स्टार हीना खान जिन्होंने जूम से एक्स्क्लिजबली बात की अपने पुराने शो ये रिष्टा की सक्सेस और उसकी अच्छी टी आर पी रेटिंग्स पर हीना अपने पुराने शो की सफलता से काफी खुश है और अब वो नई पारी शुरू करने जा रही है और नए दोस्त बनाने के लिए भी वो तयार है अपने नए शो खत्रों के खिलाडी पर सुव बिष्टाइब गरागों ऊर्ण गर्लों विए तवत्त कर अब हम्यद के लिए अच्छा आप सुटाणत। fresh for me और अच्छा लगेगा मुझे मेरी मैंने जो इतने साल किया है उससे बिलकुल अलग होगा So I am really looking forward to it and yes I'll meet new friends I'm happy I'll meet people which I didn't do all these years Serial शक्ती में आगया है romantic twist जी हां Harman और सौम्या कर रहे है romance वाला डांस Harman अपने खयालों में सौम्या के साथ romance कर रहे है चली हर्मन से जानते हैं उनके इस dream के बारे में एक dream sequence है जो हर्मन सौम्या और हर्मन को imagine करता है डांस करते है So obviously जो weather न हमारा साथ दिया है जो ये 32 डिगरी में suit पहन के डांस करना पुड़ रहे है इस weather का मैं हमेशा शुक्र गुदार रहूँ और हम dream sequence शूट कर दें So yeah, we're having a good time बोलस धमाका में देखिए साथ निभाना साथिया की मीरा का घूंगट वाला लग वल ये सपना तो हर्मन ने देखा है पर सौम्या भी उनके इस ख्वाब में हर्मन की बाहों में डूब गई है और इस romantic पल को enjoy कर रही है सौम्या ने सफेद रंग की साड़ी पहनी है और इस romantic मौसम में अपनी साड़ी में बलखा रही है We can only do romance in dreams आपका हमारे सपने में स्वागत है सीरियल साथ निभाना साथिया में गोपी के बिगडेल बेटे रमाकांत मोदी यानि रिकी का मिजाज आज कुछ बदला बदला सा नजर आ रहा था तभी तो देखिए न किस तरह अपने ही घर में चुप चाप एंट्री लेने के फिराक में थे रिकी लेकिन इस बार भी रिकी की किसमत उन्हें दगा दे गई मतलब रिकी महाशय ये सोच कर आये थे कि इस वक्त घर के सदस्य सो गए होंगे और वो अपने उस रुपयों से भरे पैकेट को आसानी से ले जा सकते हैं लेकिन रिकी को सदमा तो तब लग गया जब उसने देखा कि सब लोग अभी तक जागे हुए हैं बस फिर क्या चुप चाप रिकी ने इंट्री ली और बिना किसी से कुछ बात किये वो चल पड़े अपने कमरे की और लेकिन रिकी की इस खामोशी को जगी ने बख्खू भी परक लिया सीरियल साथ्या में मोदी हाउस में पूरा परिवार सुभा नाश्ते का लुट पुठा रहा था वहीं कहानी में आता है ट्विस्ट जब रिकी को पता नहीं क्या हुआ कि वो सभी को जाजा कर किस करने लगते हैं और हाइट तब हो गई जब रिकी ने सीता को अपनी तरफ घसीत लिया क्यूं हो गए न आप हैरान देखिए किस तरह सीता को अपनी बाहों में घुमा रहे हैं रिकी लेकिन आखर ये मुम्किन कैसे हुआ तो आपको बता दे सीता को नहीं बल्कि उनके दिल और दिमाग में बसी नई लड़की समीरा को घुमा रहे हैं समीरा को सीता के अंदर इमाजिन करके उठा रहे हैं लुट्फ सीरियल उडान में आ गया है हाई पॉइंट ड्रामा जिहां चकोर घर छोड़ कर जा रही है इमली और सूरा जोसे रोकने की कोशिश करते हैं पर वो किसी की नहीं सुनती है चलिए जानते हैं चकोर से उनके घर छोड़ने की वज़ा सारी हदे फार उच्चुकी है और चकोर का फैसला है कि वो सूरज को छोड़ के चली जाएगी विगोज ऑविसली जो कुछ हुआ उसके बाद वो नहीं रह सकते हैं इमली भी सामने सूरज भी सामने तो वो हर पल उसको यहीं याद आएगा इनुन मुझे चीट किया है वेल चकोर तो सूरज और इमली से खपा है और उसे धोका मिला है अपने पती से उससे नाराज होकर वो घर छोड़ कर जा रही है पर चकोर से दूर होना सूरज को बरदाश नहीं हुआ उसने चकोर को रोका पर वो नहीं रुकी इसी frustration में वो पहले तो दर्वाजे पर अपना हाथ जोर से मारता है और फिर तोड़ भोड़ कर देता है गुसा खुद पर है फ्रस्ट्रेशन है थोड़ा सा गुसा चकोर पर भी है कि हां ठीक है उसने अगर इमडी की साइडली है तो भी चकोर जो उससे बहुत प्यार करती है जो उससे ची तरह से जानती है शायद उसके दिमाग में एक बार तो आना चाहिए था कि नहीं कुछ तो है शायद सूरज कुछ उपा रहा है जान बूच कर यह कर रहा है वो उसके नहीं आया है वो छोड़के चली गई इसलिए इस फ्रस्ट्रेटर नहीं शो भाग बकुल भाग का मुंबई में हुआ लाउंच इस शो से जैस ओनी टीवी पर वापसी कर रहे हैं और इस शो में उनको एक नहीं बलकि दो दो बीविया दिखाई देंगी एक बीवी बनेगी अक्ट्रिस हीबा नवाब और दूसरी अक्ट्रिस रुती रावत ये शो आपको खूब हसाएगा क्योंकि बकुल दो बीवियों के बीच कैसे मैनेज करता है यही है शो की कहानी इसके साथ चानल ने एक और शो लाउंच किया है जिसका नाम है सावित्री देवी कॉलिज आंट हॉस्पिटल प्रोड्यूसर रश्मी शर्मा का ये हॉस्पिटल ड्रामा शो जल्दी टीवी पर आएगा जबर्दस में देखिए भाबी जी के विभूती जी यानि की आसिफ शेख का हेल्थ एंड फिटनेस फंडर सीरियल भाग बकुल भाग की स्टा कास्ट ने शो में अपने कैरेक्टर पर की जूम से एक्स्क्लूजिव बात चलिए जानते हैं बकुल, शीना और जिगना के बारे में ऐसा है कि बकुल बहुती सीधा साथा इंसान है, बहुती सुईट है, इनिसिंट है और बिचारा फस गया है अब वो कोई दिमाग नहीं लगाता, वो बुलता है यार बस कैसे भागू, भगवान उसके साथ है, ऐसा उसे लगता है कभी के बार, और कभी को लगता है कि नहीं है, कि ऐसी सिटुएशन में लाया ही क्यों टीवी स्टार वरुन कपूर टीवी पर कर रहे हैं वापसी, जीहां वरुन सीरियल स्वरागनी के बाद, अब नज़र आएंगे नए शो सावित्री देवी कॉलेज आंट हॉस्पिटल में, डॉक्टर अभीर के किरदार में यह कारेक्टर, of course he's very intelligent, एक तरद से आपको लगेगा कि यह सीरिस नहीं है, कुछ भी कर रहा है, but then he has his own way of doing things सीरियल देवानशी में आगया है हाई-पॉइंट ड्रामा, जब देवानशी ने बनाया है प्लान कुसुम सुंदरी को बे नकाब करने के लिए दरसल माता कुसुम सुंदरी ने जनता में बनाई है अपनी ऐसी चवी कि वो एक टाइम पर दो जगा मौजूद रह सकती हैं और इसी बात को जूट साबित करने के लिए देवानशी ने चली एक ऐसी चाल ताकि माता कुसुम सुंदरी खुद अपने मूँ से कबूल कर सके असलियत सीरियल देवानशी में एक तरफ जहां देवानशी ने माता कुसुम सुंदरी पर लगाया जूटा आरोप जिस गुसे में माता कुसुम सुंदरी ने बौखा हालत में बख दिया असलियत कि वो दूसरी जगा नहीं थी बलकि दूसरी जगा माता कुसुम सुंदरी का पुतला होता है जिसके बाद कहानी में आता है बड़ा ट्विस्ट जब सब के सामने खुल जाता है माता कुसुम सुंदरी का पोल और जिसके बाद कुसुम सुंदरी का होता है बुरा हाल यहां तक की कुसुमसुंदरी बेहोश होकर गिर जाती हैं सीरियल भावी जी घर परहे में आ गया है नया मोड जब विभूती को मिला है तिवारी जी के घर को पेंट करने का कॉंट्राक्ट और फिर क्या था? विभूती जी लग पड़े तिवारी जी के घर की पेंटिंग करने के लिए लेकिन इस काम को करते करते विभूती ने कर दिया है तिवारी जी के घर का बुरा हाल जिसे देख तिवारी को आता है गुस्सा वहीं दूसरी तरफ विभुती जी काम करते करते अंगोरी भाबी के हाथों बने लजीज पकवान का उठा रहे हैं लुट्फ भी जिससे तिवारी जी गुस्ते में निकल जाते हैं सीरियल भाबी जी में जहां एक तरफ भाया विभुती ने तिवारी जी के घर के पेंटिंग के बहाने कर दिया है उनके घर का बुरा हाल वहीं जब ये देखने के लिए अनीता भावी आती है उनके घर, तभी कहानी में आता है ट्विस्ट, जब अनीता भावी के आते ही उनके उपर गिर जाता है कलर, जिसे देख विभुती जी हो जाते हैं परिशान. सीरियल साथ निभाना साथ्या में गोरा हाउस में जहां भवावानी ने की धरम को अपना बनाने की कोशिश, वहीं मीरा और विद्या ने मिल कर बनाया प्लान भवानी को इस घर से बाहर निकालने के लिए. और अब मीरा विद्या के कहे अनुसार चल रही है चाल, जिसे देख भवानी का घर में हो रहा है बुरा हाल और हद तो तब हो गई जब मीरा ने भवानी के हाथ से ही ले ली चाय ये कहकर कि उसने पिला दिये अपने पती धरम को चाय जिसे सुनकर भवानी और भी घुस्ते में आ जाती है जबरदस में आज हमारे साफ हैं entertainment industry का एक ऐसा सितारा जिन्होंने अपने fitness, अपने smartness और अपने hard work के चलते आज के यंग TV स्टार्स को भी दिया है मात जी हाँ हम बात कर रहे हैं popular TV शो भाबी जी घर पर हैं के most popular handsome hunk विभूती नारायन मिश्रा यानी TV स्टार आसिफ शेख की जिन्हें जूम के कैमरा ने exclusively किया कैद early morning सेट पर उनके green room में जिम करते हुए और पसीना बहाते हुए जूम ने किया है कैद ये जानने के लिए कि कैसे रहते हैं वो fit and fine मैं इतना कहना चाहता हूँ कि मैं बड़ी basic को बहुत ही focus exercise करता हूँ मैं बहुत ददा exercise नहीं करता है लेकि जितनी करता हूँ which is which is just right and good for me and I have to consider my age factor also so I really can't exert myself much so पहले मैं I start freehand अला कि आप देखरे हैं बहुत थोड़ी जगा है मेरे पास लेकिन मैं इसमें freehand करने की पूरी कोशिच करता हूँ और I never forget to do my neck exercise because neck exercise is the best exercise because ये सारी आपकि यहां से सारी जितने भी veins यहां से जाते हैं the whole connection is from here so that helps ये आपका ये portion जो है back portion ये थड़ा सा रिलीस होना चाहिए because here severe body काफी stiff होती है तो उसके लिए आप रहा सा बिफर ये सार्ट ये लोजने आप this is balancing I do regularly because I feel balancing is very important then this ke baad what I do I do crunches crunches मैं total 1500-1500 करता हूँ but it takes about 20-15 minutes मुझे लगता है मुझे आपर अभी मैं कर रहा हूँ ये सिस्स पर लोड इसके बाद it's very important to stretch yourself stretch your back back stretch करनी चाहिए आपको and after this knee on the floor then I do the gyps और हर एक्साइस के बाद I do stretching I do front and I do sideways this is like a circuit I do three four things together ये पुरा करने के बाद shoulders, arms और बीच में सेकट में अपनी रहसा भी मारता रहता हूँ I do this four arms ये तो ये करता हूँ this way and then another miss this way for upper wrist कितना मैं करता हूँ ता कि मैं fit रहा हूँ और जब भी मुझे दिन्ने मुखा में ता कभी भी तो I do stretching, मैं शौट में कभी देखेंगे आप stretching कर रहा हूँ कभी मैं, you know you must be seeing so I keep myself बताना कि रहवानी रहता हूँ मैं पूरे दिन I do little yoga, yoga की में तो exercise करता हूँ पूरे exercise में आपको breathing का बड़ा ख्यार लखना होता है because breathing बहुत important होती है while you're working out so when you recover your breathing like आपने exercise कर लिए उसके बाद आप slowly slowly अपनी breathing pattern जो हता है आपको उसको recover करते हो and then last main, what I do is ये पहर नीचे करके और ये पहर नीचे करके then I stretch my full body तिक ये को मैं इसे पिछे ले जाए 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 मैं नीचे से पुझ कर रहा हूँ और उपर से पुझ कर रहा हूँ वेल जूम से एक्स्क्लूसिवली बात करते हुए पॉपिलर अक्टर असफ शेख ने किया रिवील अपने डाइट पूड के बारे में भी यह कुछी चीज है जो रेगलर करता हुए और दुपहर में लच में बहुत है भी नहीं करता हुए करीब सो देट सो ग्राम के खरीब चिकन खाता हुए दो रोटी क्वास काब ज़रूरी है आपको देने काम करने के लिए यह जो प्रूज़ा मैं आपको जब देखा रहा है कि आक्टर असफ शेख डेली इतना हाद वर करने के बाद रहा है कैसे बनते हैं आसिफ से विभूती नारायन मिश्रा आफ्टर वरक आउट दसमें ड्रेस करने के बाद दनाई शेव एड़ इसके बाद यह मेरे मूपर यह वेक अपर देते हूं विभूती जी का फिर मैं ट्रांस्वाम हो जाता हूं एक आसिफ शेख से विभूती नारायन निश्रा और और आफ्टर मेक अपर मेक अपर आई कॉसिम करके दनाई स्वाइट माई देए वेल वी होप कि आप टीवी स्टार आसिफ शेख के इस एक्स्क्लूजिव जिम वाली म्यूस से हो गए होंगे फुली रिचार्ज बोनस धमाका में देखिए साथ निभाना साथिया की मीरा का घूंगट वाला लोग बोनस धमाका में आज हमारे साथ हैं सीरियल साथ निभाना साथिया की मीरा यानी टीवी स्टार तानिया शर्मा जिन्हें जूम के कैमरा ने किया कैद उनके घूंगट वाले लोग के साथ घूंगट उठाईए और तड़ा इसके पीछे का राज बताईए नाई अज आपने कोले हैं सिखी आपने आपको लेकिन मेरा कम थोड़ी नहीं मेरा भी तो स्मार्टी है सो दो सौतनों की लडाई में कौन चीतेगा ये तो आपको पलबपता चलेगा लेकिन ये वाली जो चाले हूँ वो मैं जीचुकी हूँ ये सीन में भवानी के पूरा ड्रेस पहन के तो मैं धरम जी को डराने की कोशिश कर रही थी उनके बहुत नजदीक जाके तो अगली बार वो भवानी अगर आने की कोशिश भी करेगी तो धरम जी दूर से उसको धका दे देंगे तो यही हमारा प्लान है जूम से बात करते हुए मीरा यानि की टीवी स्टार तान्या शर्मा ने किया रिवील अपने इस लुक के बारे में भी हाँ ये भवानी की ड्रेस हमने चोरी कर ली है चोरी कर ली है और कन्विन्स हो जाएगी ओडिन्स की भवानी उमर ये रास खूलेगा जो विद्या आएगी और हम लोग अपना प्लान बताएंगे सबको तब Well, we hope कि आप Tanya Sharma के इस न्यू लुक वाली न्यूस से हो गए होंगे फुली रिचाज तीस मिनित का फूल रिचाज जूम तेली टाप अप For all the कर्मा करम, Bollywood gossip news and more, download the Zoom app now